दोस्तो आज मैं आपको 62-83 एंप्लिफायर के बोड में बेस्ट ट्रेबल और वोल्यूम के कनेक्शन करना सिखाऊंगा बहुत ही सिंपल इसका मैथल रहेगा वीडियो को पूरी जरूर वाच करना अगर आप वीडियो को स्किप करते हैं तो हो सकता है जो मैं इंपोटेंट ज पूरा जरूर वाच करें तभी आपके समझ में वाइरिंग आप आई ही और वीडियो को लाइक और सिर जरूर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करके यहां आप इससे भी बेटर कॉंटेंट हमारे चैनल पर देख सकते हैं तो चलिए अब वीडियो को स्टार्ट करते हैं दोस्तो इसमें बेश और ट्रेबल के जो कनेक्शन होने हैं कापी सस्ते में आपका यहां पर काम बन जाएगा क्योंकि यह जो आप किट अगर पर्शेज करते हैं तो 20 से 25 रुपे की एक किट आ जाती है और साथ में दो कंपोनेंट यहां पर वैसे मैंने पेर बना के रखा ह आप चाहे तो इसको लगा सकते है आप चाहे तो इसको लगा शकते अभी यह क्या-क्या है मैं चरिये महं आपको बता देताहूं यहां पर जो फियुज हो इसका जो नंबर भोगा तुए एक सो चार्जे आप चाहे तो स्कार्स्क्रीन शॉट ले सकते हैं तू एक सो चार्जे साथ में यहाँ पर जो रजिस्ट्राइस यूज की है वन किलो ओम्स की है और अगर इसके यह चीज आपको नहीं मिलता है तो यहाँ पर इस कंपोनेंट को भी आप ले सकते हैं अब आप जैप कैपासिटर की ही स्रेडी में आता का भी सफ़ेलों गोलागा यह कापासिटर नहीं कहते इसको फिय्एफ कासिटि कहते हैं तो पियएफ कैपासिटर आप ले लिजिए जिसकी वैल्यों एक तो बनाना सिक्खाओंगा प्रिषार लोगों को इन कंपोनेंट्स को न तो यहां पर आपके आसपास या घर पर यह उपलब दो पूरानी कीट होती है मैंने आपको ओलेडी एक वीडियो के माधिन से समझाय था कि कोई भी खराब कीट में आपको हजार प्रकार के आपको वहां पर कंपोनेंट मिल जाते हैं तो यहां पर देखेंगे आप यहां पर system isRO 3D 10 1800 141 mm की capacity आपको सबसे आद खिमे था किसी भी circuit में देखने के लिए मिलते हैं देख सकते हैं इतने सरे components हमामें देखने के मिलते हैं इसले कभी किसी भी खराब circuit board को फैगना मत उस खराब circuit board में से भी बहुत सारी चीज़े आपके काम में आ सकती हैं अब यहां पर देखिए इसकी एक लेग यहां पर एक कर देनी है इस तरीके से उसको पर ह्लेते हैं अब यहां पर इन दोन की एक लेक्स को यहाँ पर होगी इसको अलाग कर ले ना है अब इसका यहां पर देखिए इन दोनुको हमने कहां कनेक्ट करना है मैं बाता देता हूं सबसे पहले म कि जो लेग है वॉल्यूम स्विच के बीच बीच में हाँ पर कर लिनी है वॉल्यूम स्विच आप ट्रेबल के लिए 40K का लीजिए नहीं है तो हंड्रेट के भी चल जागा कोई बात नहीं स्विच के बीच में कनेक्शन करने है अभी वॉल्यूम अगर के आपको फिर से मैं इसके बात दिखाऊंगा पहले इसी स्टेप को मैं कंप्लीट करता हूं तो यहां पर देखेगा इस तरीकी से के कनेक्शन होने है कपश्टर की एक लाग और रिजिस्टेंस की एक लाग इस तरीकी आप चाहे तो बीच-बीच में स्क्रिंशॉट अपने पास लेके रख सकते हैं ठीक है यहां पर इसको कर लिया है अब सबसे पहले इसके स्क्रिंशॉट लिए फिर आगे बता दो चले जले लिया होगा अब यहां पर तीसरा वॉल्यूम स्च क्लेक्षन करएं बेस्ट्रेवल का हो गया इस वॉल्यूम जिच के आप कनेक्शन करेंगे तो फिर एक वायर हमने यहां पर लेके ौन होगे अब इसको आपको समजा देता हूं यह जो ब्लAY कलिके दीख tel हहां इस स्यं वॉल्यूम स्विच है और यह हमारा बेश का और यह ट्रेवल का तो वॉल्यूम् सिच के लाश्ड को बेश के लास्ट को और ट्रि로 के लास्ट को हमने वायर से कनेक्ट कर लिया है तो लास्ट वाला ग्राउंड का रहता है वन टू थ्री सभी का लास्ट लास्ट कनेक्ट करके हमने एक वायर ऐसे छोड़ दी है इसको भी साइट कर लेते हैं अब बाकी आपको बता दिया दोनों की बेस और ट्रेबल की बीच वाली लेग इस कैपसेटर से में और इस रेजिस्टर रहते हैं कि इन सीरीज का जोड़ है उनसे जोड़ रहा है दोनों का जो भी सील दीक का हिसा बचा उसको अमने इस तरीके से चोड़ लिए हैं अब बचा इसके दो बच सिस में मैं एक बच बचा तक करना क्या है इसकी बीच वाली उध्युम की करूंगा उसका भी 300 अप ले लेना अब यहाँ पर देखिए जो रेड वायर है इसको वीट में है और उसी को उठाragen इस वाले के यह जो च्रैवर, सुर्व बेस के 1st में है फिर प्रेवल के 1st में है ड्रेवल और बेस के 1st में यह रैड वाली मैं उसके सिर्फ एक पिन बजिये है अब यहां पर देखिए आपको फिरसे मैं अची तरीकर समझा देता हूं इसमें जो तीन पिन है फिस्ट ಇसके फिस्ट पिन जो है इसकी फिस्ट फिन और इसकी बीैच वाली पिन एक साथ किया था तो एक पी नहीं पर लग गई है बाकी दोनों की एक लेक जोड़ना है वो अभी आपको बताऊंगा बाकी इसकी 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 तीनों की लास्ट वाली जो ब्लैक दिख रहे हैं आप ये ब्लैक ब्लैक ग्राउंड एक हो गई है ठीक है समझगे इची वाज़ा नहीं है तो आप इसकी शॉट ले सकते हैं उससे आपको और बेटर तरीकी समझमें आप आएगा अब यहाँ पर हमने करना क्या है एक यल्लो वायर ले रे चुट है यहां पर यहां पर प्ये और रिजिस्ट्रेश का जो यहां पर आपस में जॉइंट है इसके साथ हम इसको इसको सो connection दे देता हूँ, आपके पास AUX की lead होंगी, AUX की lead बोले तो इस तरीके से जो आपके पास जिसमें mobile वगर connect करते हैं, उसके यहाँ पर सिर्फ एक ही channel का बता रहा हूँ, दूसरे channel के भी आप ऐसे आप खुद setup कर लिजे, बाकि यहाँ पर आपको guide में दे दिया, अब यहाँ पर इससे दो wire आगी है, जो हमारी input करेंगी, एक जो ground के रहेगी, ground की कर्यक्ट हो जागी, ground के साथ, जो हम connect कर लेंगे, इसको connect कर लिया है, बाकि input के लिए जो इसकी 1st pin बची हुए, volume switch की 1st pin बची हुए, उसको हमने input कर लेना है, चलिए, इसको हमने यहाँ पर एक minute इसको input यहाँ पर दे देना है, volume switch के 1st वाले इसमें, इसको input दे देना है, यह भी setup हमारा त्यार हो चुका है ग्राउंड की ग्राउंड में और इंपूट की इंपूट में तो यहां पर दिखिए volume switch के first वाली pin जो खाली थी उसमें हमने जो हमारा mobile की lead है वहां से जो wire आई है उसकी left वाली इसमें connect कर ली है और इससे यह वाली तो लास्ट में ground पे connect होगी भले आप यह लगाए भले आप Bluetooth लगाए भले आप कुछ भी लगाए तो इस तरीके से connection होने मैं यहां पर Bluetooth का यूज करूंगा सिर्फ जो जिनके बाब Bluetooth नहीं है mobile से चलान जाते उनको तो मैंने बता दिया इस तरीके से connection होने बाकि Bluetooth का भी वह connection होना है left का left में और ground का ground पर connect करना है देखिए हाँ पर मैंने एक Bluetooth को use किया है Bluetooth की तीन यहां पर signal input के लिए बीच का ground है और यह वाला एक signal का है मतलब left right का छोड़ दिया है left और ground का यहां पर connect करूंगा तो ground की जो है जो black वाली मैंने बताई थी जो सभी के last वाले से connected है उसमें हमने इसको connect कर लेना चलिए यह connect हो चुकी है ground की connect हो चुकी है और left की यहां पर इस volume switch के first वाले मैं मैंने देदेना है देखिए जो first वाली leg हमारी पचीवी थी यह वाली volume switch की यह वाली डीच वाली तो यहां पर red वाली है उसको हमने connection कर लिए जैसा कि आपने वीडियो के starting में देखा था तो यहां पर देखिए signal input के लिए हां पर हमने इसको connect कर लिया है अब हम signal input जो करेंगे Bluetooth से हम करेंगे तो यहां पर Bluetooth के ही हमने जोल लिये हैं देखिए Bluetooth से दो wire आई थी एक जो left की थी left की हां पर connected हो चुकी है volume switch के first वाले में अब आपको side clearly दिख रहा होगा अब आपको दिख रहा होगा volume switch के first में और ground की यह signal की बाकी जो red की थी red की इसके बीच में इसके first में हमने जोल लिये हैं बाकी जो ground की थी black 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 सभी के last में जुड़की हैं तो इतना मैंने अच्छी तरीकी से बता दिया और आपके समझ मां आ रहा होगा मुझे पता है वीडियो को लाइक नहीं कहा तो लाइक कर लेना अब बात आती हैं पर 62-3 के board पे connection करने की देखिए यहां पर एक और दो यह wire छूटी है यह जो है black वाली यह सभी के ground से connected मतब सभी के last में ground से connected है अब यहां पर यह yellow wire बची है जो की PF और resistance के center से निकली है यहां से हमारा signal output होगा 62-3 के लिए बाकी यहां पर जो हमारे base travel और volume की connection थे वो हो चुके हैं अब 62-3 में हम समझेंगे कि कहां पर हमने क्या करना है कहां पर क्या कॉन सा connection करना है वैसे मैंने already एक video बनाई हो तो वी video आपको यहां पर i button में मिल जागा या फिर end scheme मिल जागा इसका पूरा diagram में लास्ट में दूँगा इसको मैंने setup बनाया है इसका diagram लास्ट में दे दूँगा अब यहां पर हम समझते हैं यह front का portion है 62-3 का जिसको नहीं आता है तो वो देख सकते है उसके लिए काफी important knowledge है इसको आता है वो skip कर सकते है 62-3 का front है जहाँ पर cd 62-3 करके लिखावा है original IC है यहाँ पर triangle वाली मैंने आपको अल्लेडी बताया था कि triangle वाली हमारी original IC होती है तो यह front का हिससा है इसको हम जस्ट उल्टा करेंगे पहले आपको बता दूँ इसमां 12 pin होती है यहाँ से गिनना start करेंगे आप द्यान दिजिए बिल्कुल द्यान दिजिए गलत connection करने है यह 12 नंबर की pin है यह last तक 12 नंबर की pin है अब देखिए इसको उल्टा कर लिया है तो 12 नंबर की pin है वैसे 1st number है नहीं जब आने उसको उल्टा किया तब 1st number की बनी से गनना हम start करेंगे क्योंकि अभी उल्टा करें तो यहां से गनना start करेंगे तो आपको बता देखिए लेफ्ट का जो output होता है लेफ्ट का output जो होता है ऐसी के दूसे नंबर की pin से मिलता है तो ऐसी के दूसे नंबर की pin पे एक हमारा capacitor लगा होगा जिसका minus वाला negative वाला portion खाली रहेगा और वह जो वही पर end होगा उसका आखरी छोर ही वही होगा capacitor का negative point उसको हमने find करना है find क्या करना है दूसे नंबर की pin पे आप simple से देख लिजे यह pin कहा तक जारी है जहाँ पर end हो रही ही वही पर capacitor का negative point रहेगा यह देखिए यहाँ पर अब यहाँ से यह pin आगे को नहीं बल रही है इसके just पीछे क्या है यह capacitor है capacitor का negative point है negative point को हमने देखना यह वाला तो यहाँ पर हम क्या करेंगे speaker का output ले लेंगे कौन सा left का अब इसका left का input कौन सा होगा मैं बतादेता आपको 5 नंबर की pin हमने पकड़नी है ेक दो तीन चार पांच तो पाच्वो नंबर की pin पकड़नी यहाँ पर एक resistance लगए यहाँ से यहाँ तक एक capacitor लगा होगा capacitor यह वाला है तो capacitor के just बाद एक resistance होगी यहाँ से यहाँ तक यहाली रेजिस्टेंस है और रेजिस्टेंस की एक लाग खाली रहेगी वह लाग वही पर end होगी कहीं और जगा नहीं जाएगी जैसे यहाँ पर end हो जागी है तो यहां से हमने left का input देना आउटपुट हमने दूसरे नंबर की पिन से लेना और पाचवे नंबर की पिन में द पॉइंट ने खाली दे दिया है ताकि हम यहां से speaker का output ले सकें ठीक है आउटपुट हमेशा capacitor के negative से लेंगे और input जो लेंगे वह रजिस्टेंस से होगा बासट तिराची में ठीक है बासट तिराची में क्योंकि सभी IC के अलगला connection होते है बासट तिराची के आपको में बत आपका capacitor लगा है और यहां से हहां थे के resistance लगी है । जिसकी एक लیک खाली है यह वाली lep khali है तो यहां से आप input देंगे एक चैनल का input देना आपने हमेशा 5 नमें दूसरे चैनल का आपने देना है 7 नमबर में एक चैनल का आपने output लेना है दूसरे और दूसरे चैनल का आपने 10 वे नमबर से यह आपको बता दिए हैं सिफ हमने एक ही चैनल पर करना है तो सबसे फ़हले हम speaker को connect करेंगे कितने नमर की पिन में output हमेसे आपको बताए था दूसे नमर की पिन से सिफ लेफ्ट के लिए बता रहा हूं यहाँ पर ट्विटर वगरे सभी के मैं connection करूंग तो साथ साथ ही सभी के आपको बताते जाओंगा, अब यहाँ पर मेरे पार Twitter भी है, ताकि आपको travel का भी अंदाज़ा चल जाए, अब यहाँ से देखिए, यहाँ से आप दूसे नमर की पिन को उठा लिए, दूसे पिन पर जो last Mac capacitor है, उसकी एक लेक खाली रहेगी यहाँ पर बारवे की पिन होती है, वह आपका butterflies की पोजिटियव रहती है, बारवे नमर की पिन बोले, तो यहाँ से इस्टार कीजिए, यह जो है लास्ट की बारवे नमर की पिन है आप यहाँ पर बैटरी को connect के लीजिए यहां से आता को rear liter की नमबर यहां पर यहां फर gogehen पर पीन पर जा रहा है उशची बात है वहाँ पर सकते हैं या फि यहां पर डारेट सकते हैं ध्याटरी का डाइडउ चलाओंगा तो यहां पर देखिए 12 Volt की पीन पे चार्ज को क्नेक्ट फिर कर लोगा पहले स्पीकर के कर लेता हूं आपको दे छोड़ दिये थे मैंने माफ कि जीए यहां पर देखिए कि speaker का मैंने आपको बताया था दूसरी नंबर की pin पे जो capacitor का यह खाली है उसमें speaker का हमने connection कर लेना है बाकी मैं ground पे आपको समझा रहा थो तो ground की जो pin होती है चटे और नवे नंबर की होती है यहां से आप गिनाश्र की स्टार्ट करेंगे तो यह चटा नंबर और यह नवा नंबर तो इन दोनों को का end कहां पर हो रहा है यहां पर हो रहा है देखिए यहां पर ठीक है यह ground है आपका तो ground पर हमने इस speaker का जोड़ेन है speaker का ground बैटरी का ground और आपका AUX का ground एक ही होगा ground एक ही होगा तीन होगा बाकी आप जो connection बाकी आपके जो positive negative जो speaker के हैं उनके लिए आपको मैंने बता दिया है speaker का positive होगा यह दूसरी नंबर की pin के capacitor में लगेगा और AUX का आपको बता देता हूँ यहां से आप पाचवे नंबर की pin गिनना start करेंगे एक दो तीन चार पाँच पाचवे नंबर की pin में जो हमारे को यहां से यहां तक के capacitor है वहां से फिर यह है एक लग यहां पर खाली है जी जो resistance इसके जस्ट पीछे तो वहां पर हमारा AUX का हमारा connection होना है अब AUX की pin कहा से आगी चले माँ बता देता हूँ आपको वीडियो के starting में मैंने बताया था कि यहां पर हमने setup त्यार किया था यह वाला setup हमने त्यार करा था कौन सा यह volume का यहां पर देखिए यहां पर हमने इसके connection करने है तो यह वाली के connection होगे बाकी बचा यह black वाला black वाला कहां पर connect होगा ग्राउंड पर ग्राउंड आपको कौन सा बताया था मैंने छटा और नवा नंबर छटा और नवा नंबर कौन सा आ रहा है यह पट्टी आ रही है देखिए यह पट्टी आ रही यह जा रही है यहां पर जहां पर हम इस speaker का negative ही साथ में जोड़ेंगे इस पीकर और एक साथ हम जोड़ेंगे ठीक है तो इनके वॉल्यूम स्विच के इसके और इसके लास्ट में जो पिन लगी है ग्राउंड की यह ब्लैक वाली यह इसके ग्राउंड पर आ जाएगी छटे और नवे नंबर की पिन यहां पर connected है वहां पर आ जाएगी तो यह हम पर आपको यहां पर बैटरी का पॉजिटिव में भी आप दे सकते हैं ठीक है इसमें आमने दे दिया यह बारवे नंबर की ही पिन है आप confused नहों तो यहां पर देखिए आईसी की बारवे नंबर की इसी प्रिंट से होते वे जा रही है अब यहां पर बैटरी का नेगेटि हो जाएगा कहां पर यहां पर जहांकर हमें एक का नेगाटिव दे था एथा स्पीकर का नेगेटिव दिया था और साथ पर बैटे न common protective हम यहां पर देदेगे सबही का नीगाट एक साथ connect हो जाएगा और हमारे carry के त्यार हो चुका है अब यहाँ पर इसके कवर को मैं लगा लेता हूँ वोल्यूम स्टीच की जितने भी हाँ पर मेरे को दिख रहे इनको मैं फिट कर लेता हूँ उसके बाद आपको टेस्ट कर वागे मैं दिखा दूँगा अब यहाँ पर देखिए दोस्तों यह तो है पर बनाऊ को तो वीडियो काफी ज्यादा लंबी हो जाएगी काफी सार लोग बोलते है आप लंबी वीडियू बनाते हैं तो आफर कमेंड कर रा घाए तब लियूर चाहते हैं तो क्मेंट ज़रूर कर ना और वो दोशों लाइक हो जाते तो मेंस की बहुती इज्छा की है सब्सक्राब करनेटे का लिए है। सब्सक्राइक को यह फिर अच्छ अवाली इत रहता हुppen I'm हम पर इसको के छ। कर लेता हूं तो सबसे भाले सार्ट तूघक के सारे उस इसको मह लिए हैं सब्सक्राइख बंद कर दो कर दो कर दो कर दो बढ़क नेक दो कर दो कर दो किटिया सते हैं तो इस तरीकी से आप अपने अप्लिफायर पे बेस और ट्रेवल को कनेक कर सकते हैं और इससे भी ज्यादा बेस चाहते हैं जो की बूफर के समान हो तो इस किट को इस्ट्रॉल करना में आपको सिखा दूँगा बस आपकी कमेंट और आपके लाइक कवेट रहेगा मिलते एक लिए टोपिक बढ़ तब तक के लिए टेक केर